Welcome to current affairs. स्वागत है आपका आज की करंट अफेयर की क्लास में करंट अफेयर्स के चैनल पर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें फॉलो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर डेली अपडेट्स के लिए। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बने रहिएगा वीडियो के एंड तक, क्योंकि हर रोज़ की तरह एंड में मैं पूछूंगी आपसे एक सवाल जिसका देना होगा आपको कमेंट सेक्शन में जवाब। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, Which of the following railway stations in Pakistan's Punjab province will be named after Guru Nanak Dev? Pakistan के पंजाब प्रांत के निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन में से कौन सा रेलवे स्टेशन गुरु नानक देव के नाम पर होगा? सो ये होगा नानक साहिब रेलवे स्टेशन। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में नानकाना नानक साहिब रेलवे स्टेशन का नाम सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव के नाम पर रखा जाएगा। यह पाकिस्तान के सबसे अच्छे स्टेशनों में से एक होगा और देश में धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाएगा। बाबा गुरु नानक ट्रेन नाम नामक एक नई ट्रेन भी जल्द ही लाहौर से नानन ननकाना के लिए शुरू की जाएगी। सो गाइज, आप लोगों में से आई एम श्योर पता ही होगा सबको कि आ, इंडिया में एक आ, आपका पंजाब है, तो आपका पाकिस्तान में भी एक पंजाब है। बेसिकली पूरा वो एरिया एक ही था, तो दो हिस्सों में टूट दो हिस्सों में बंटने के बाद वहाँ पे भी एक पंजाब है, उनके पास भी, और हमारे पास भी एक पंजाब है, ठीक है। वहीं पे पाकिस्तान में जो पंजाब है वहाँ के रेलवे स्टेशन का नाम जो है नानकाना रेलवे स्टेशन से हटा करके गुरु नानक देव रेलवे स्टेशन रखा जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। Apurvi Chandela partnered with dash to win mixed 10 metre air pistol gold at the ISSF World 2019। Apurvi Chandela ISSF विश्व कप 2019 में मिश्रित 10 मीटर एयर पिस्टल स्वर्ण जीतने के लिए उन्होंने डैश के साथ भागीदारी की थी। उन्होंने दीपक कुमार के साथ भागीदारी की थी। सो, महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल अपूर्वी चंदेला में दुनिया की नंबर वन हो गई हैं। उन्होंने आईएसएसएफ विश्व कप में मिश्रित 10 मीटर एयर पिस्टल स्वर्ण जीतने के लिए दीपक कुमार के साथ भागीदारी की थी। अंजुम मौदगिल और मौदगिल और दिव्यांश सिंह पावर ने पवार ने कांस्य पदक भी जीते। भारत के पास अभी रियो विश्व कप में कुल सात स्वर्ण और एक रजत और दो कांस्य पदक अवेलेबल हैं। In September 2019, who became the fastest Indian wicketkeeper to claim 50 decimals in uh, Test cricket? सितंबर 2019 में टेस्ट क्रिकेट में 50 बर्खास्तगी का दावा करने वाले सबसे तेज भारतीय विकेट कीपर कौन बन गए हैं? सो ये बन गए हैं ऋषभ पंत।
एम एस धोनी को पछाड़कर ऋषभ पंत टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 50 बार आउट करने वाले विकेटकीपर बन गए हैं। उन्होंने अपने ग्यारहवें टेस्ट में पचासवें शिकार पर का दावा किया, जबकि धोनी ने मील के पत्थर को छूने के लिए ये चीज़ पंद्रह टेस्ट में की थी। सो, धोनी जी ने पंद्रह टेस्ट में पचास विकेट लिए थे और इन्होंने ग्यारहवें टेस्ट में ही पचास विकेट ले लिए। वेस्टइंडीज़ के क्रैक ब्रैथवे को ईशांत शर्मा की गेंद पर दूसरे टेस्ट में दूसरी पारी आउट करने के लिए पंत ने आसान कैच लपका था। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where did the fourth South Asian speaker summit kick off in September 2019? सितंबर 2019 में चौथा दक्षिण एशियाई वक्ताओं का शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? सो ये शिखर सम्मेलन हुआ है मालदीव में मालदीव में। सो ये मालदीव का स्पीकर सम्मेलन है बेसिकली, जो हर साल होता है। इस बार भी हुआ सितंबर में। चौथे दक्षिण एशियाई वक्ताओं का शिखर सम्मेलन 1 सितंबर 2019 को अंतर संसदीय संघ के महासचिव और अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका के वरिष्ठ सांसदों के साथ मालदीव मालदीव की राजधानी में हुआ। मालदीव की राजधानी है माले। दो दिवसीय बैठक सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने पर केंद्रित थी। वार्षिक शिखर सम्मेलन आईपीओ और मालदीव सांसद द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where did Khadi and Village Industries Commission KVC launch its first ever terracotta grinder? Khadi और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी ने पहली बार टेराकोटा ग्राइंडर कहाँ लॉन्च किया? सो ये लॉन्च हुआ है वाराणसी में, जो कि यूपी में है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी ने वाराणसी के सेवापुरी में पहली बार टेराकोटा ग्राइंडर लॉन्च किया। इस मशीन का उपयोग बर्तन बनाने में बर्बाद और टूटे हुए बर्तनों को फिर से उपयोग करने के लिए किया जा सकता है। यह पारंपरिक मोर्टार और मूसल की तुलना में व्यर्थ की मिट्टी के बर्तनों को पीसने का काम और तेजी से करेगा। इससे उत्पादन की लागत भी कम होगी। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. PM Narendra Modi will be conferred with the Bill and Melinda Gates Foundation for PM's ambitious pet project. PM Narendra Modi को पीएम महत्वाकांक्षी पालतू परियोजना के लिए Bill and Melinda Gates Foundation से सम्मानित किया जाएगा। सो, किस प्रोजेक्ट के लिए ये स्वच्छ भारत अभियान प्रोजेक्ट के लिए सम्मानित किया जाएगा? पीएम नरेंद्र मोदी को पीएम के महत्वाकांक्षी पेट प्रोजेक्ट स्वच्छ भारत अभियान के लिए Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा सम्मानित किया जाएगा। स्वच्छ भारत अभियान उन पहले कुछ महत्वाकांक्षी परियोजनाओं में से एक था जिसे पीएम नरेंद्र मोदी ने 2014 में अपने पहले कार्यकाल में लॉन्च किया था। यह परियोजना 2 अक्टूबर 2014 को महात्मा गांधी की जयंती के अवसर पर एक क्लीनिंग अभियान के तौर पर शुरू हुई थी और अभी 2 अक्टूबर को 2019 को ये पाँच साल का इनका इसका टेन्योर था कि ये ख़त्म होने वाला है। तो let's see what will be the results. Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा प्रधानमंत्री जी को सम्मानित भी किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where with the Joint Naval Annual Quality Conclave JNAQC will be hosted in September 2019? सितंबर 2019 में संयुक्त नौसेना वार्षिक गुणवत्ता कॉन्क्लेव कहाँ आयोजित किया गया? यह आयोजित किया गया विशाखापट्टनम में। संयुक्त नौसेना वार्षिक गुणवत्ता कॉन्क्लेव को 5 सितंबर 2019 को विशाखापट्टनम में रक्षा मंत्रालय के महानिदेशक गुणवत्ता आश्वासन DGQA के तत्वाधान में नौसेना गुणवत्ता आश्वासन प्रतिष्ठानों द्वारा आयोजित किया गया। इसका विषय QA प्रतिमान और परिवर्तन होगा, अवसर और चुनौतियाँ। वाइस एडमिरल अतुल कुमार जैन वार्षिक मुख्य अतिथि थे इस प्रोग्राम में। चलिए बढ़ते हैं आगे। Doctor Harshvardhan address the 72nd session of the WHO Regional Committee for Southeast Asia on 2nd September 2019. Doctor Harshvardhan ने 2 सितंबर 2019 को दक्षिण पूर्वी एशिया के WHO के क्षेत्रीय समिति के बहत्तरवें सदस्य को, को संबोधित किया। सो ये संबोधित उन्होंने किया नई दिल्ली में। ये मीटिंग जो है वो नई दिल्ली में हुई थी। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय डॉक्टर हर्षवर्धन मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने नई दिल्ली में 2 सितंबर 2019 को दक्षिण पूर्व एशिया के WHO क्षेत्रीय समिति के बहत्तरवें सत्र को संबोधित किया। उन्होंने दक्षिण पूर्व एशिया के WHO क्षेत्रीय समिति के बहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। यह दूसरी बार है जब भारतीय भारत क्षेत्रीय समिति बैठक की मेजबानी कर रहा है। पिछले साल भी दिल नई दिल्ली में इसे होस्ट किया गया था। चलिए देखते हैं अगला question. India beats dash by 257 runs in ICC World Test Championship in September 2019. सितंबर 2019 में आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारत ने किसको हरा दिया? भारत ने हरा दिया वेस्टइंडीज को। भारत ने वेस्टइंडीज के किंग को किंगस्टन के सबीना पार्क में 257 रन से हराकर जमैका में सितंबर 2019 में मेजबान टीम पर दो शून्य से हरा दिया। जीत ने विराट कोहली के को आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप की अपनी पहली श्रीलंका श्रृंखला की जीत थी। इस तरह उन्होंने 120 अंकों के साथ तालिका पर शीर्ष पर ये मैच उन्हें ले गया। विराट कोहली के लिए टेस्ट यह जीत 28वीं जीत थी, जिसमें उन्होंने सबसे सफल भारतीय कप्तान भी बना दिया। चलिए बढ़ते हैं आगे। Who assumed chairmanship of Association of World Election Bodies AWEB for the term of 2019 to 21? 2019 से 21 के कार्यकाल के लिए Association of World enclave World Election Bodies A W E P की अध्यक्षता किसने की? सो, ये अध्यक्षता की सुनील अरोरा जी ने। मुख्य चुनाव आयोग आयुक्त सुनील अरोड़ा ने Association of World Election Bodies A W E B के अध्यक्ष पद की कमान 2019 से 21 तक के लिए संभाली है, क्योंकि भारत भारत रोमानिया से अध्यक्ष के रूप में और भारत वो इसके पहले रोमानिया में थे, मतलब रोमानिया के राजदूत के हिसाब के हिसाब पे थे वो। ए डब्ल्यू ई बी ध्वज को नए अध्यक्ष सुनील अरोड़ा को सौंप दिया गया और यह 2021 तक दो साल के कार्यकाल कार्यकाल के लिए भारत में चुनाव आयोग के साथ रहेगा। बैठक में 45 देशों के 110 से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया। ए वेब चुनाव प्रतिबंधन प्रबंधन निकायों का पहला वैश्विक संगठन है और सदस्यता वर्तमान में इसकी 94 देशों से बढ़ करके 97 देशों तक शामिल हो चुकी है। सो बेसिकली ये ए वेब जो है वो इलेक्शन कमीशन जैसा एक कमेटी है जिसका हर साल जो होस्ट करता है, मतलब ये पास ऑन होता है फ्लैग्स। तो ये जो फ्लैग है रोमानिया के पास था, उसने भारत को इस साल सौंप दिया और क्योंकि इलेक्शन कमीशन के आयुक्त जो हैं वो सुनील अरोरा जी हैं, तो अब ये दो साल तक मतलब हमारे इंडिया में ही रहेगा और इलेक्शन कमीशन के पास ये रहेगा। So yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, The Election Commission launched a new mega electoral verification program across country. The Chief Election Commissioner of India is dash. चुनाव आयोग ने देश भर में एक नया मेगा इलेक्ट्रिकल वेरिफिकेशन प्रोग्राम शुरू किया है। भारत के चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हैं? के के वेणुगोपाल, राजीव महर्षि, सुनील अरोड़ा, विनोद राय। जस्ट अभी इस क्वेश्चन को डिस्कस किया, सो ये क्वेश्चन का आंसर तो पक्के से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, नहीं आता है तो दोबारा इस वीडियो को देख लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा, या तो आप प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं। So guys thank you so much for watching. PDF description box में है, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। रोज़ बताती हूँ, पीडीएफ फ्री है और आपके लिए है। उसमें एक टेस्ट शीट मतलब एक प्रैक्टिस शीट है और एक रिवीजन शीट है। सो डेफिनेटली डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा, रिवीजन में बहुत मदद होती है। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। हमारा ऑनलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। किसी भी तरह के ऑनलाइन क्वेरीज के लिए feel free to WhatsApp us. So thank you so much for watching. Stay tuned to current affairs.